वेल रसल मेनिया भी धिरे-धिरे अब नजदी की आने लगा है, बैकलेश वाला यार मैच काड को पर्डिक करने की जरूती नहीं कि तयार हो चाहिए वाला तो वेल नेक्स वन मैच के खाट की तरफ चलते हैं वेल नेक्स वन मैच जो कि रोमन रेंट्स वर्ससुपरस्टार एज्ज के बीछ में गाने को मिल सकता है। मनतलब पर ना से सुपरस्टरोड में डिन देखने को मिल सकते हैं तर में इस गेंगार और से आ automobile का मैच हो जा-गन्सूपर्म well next one match की तरफ चलते है well next one match जो की Big E versus Apollo Crews के बिच में जो की Intercontinental Championship के लिए और Apollo Crews के साथ में होने वाले हैं जो की उनके Nigerian friend जो की बहुत ही interesting रहेगा देखना तो यहाँ पर maybe यह match भी हमें rematch देखने को मिलेगा Russell Minya का जो की बहुत ही interesting होगा तो देखना interesting रहेगा क्योंकि यहाँ पर Apollo Crews के साथ में एक बंदा भी है well next one match की बात करें तो well next one match जो की SmackDown Tag Team titles के लिए देखने को मिल सकता है और यह match हो सकता है Doff Jiggler and Robert Root जो की Dirty Dogs है जो इस टाइम पर SmackDown Tag Team Champion है उनका match हो सकता है Dominic Mysterio and Ray Mysterio के साथ में जो की बहुती interesting match हो सकता है मैं देखने को मिल सकता है Russell Mania के Backlash में तो देखना interesting रहेगा इनका match कैसा होता है well next one match की तरफ चले तो well next one match जो की हमें SmackDown Women's Titles के लिए match देखने को मिलता है यह match हो सकता है जो की Bianca Blair जो की इस टाइम पर SmackDown Champion है तो वहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है Bianca Blair vs Bayley की बीच मैच जो की Bianca Blair vs Bayley का match जो की बहुती अच्छा खासा देखने को मिल सकता है इन में भी मुझे नहीं लगता कि Sasha Banks अभी फिलाल मैच में आएंगी भी तो यह बेली वर्सेस ब्यांका ब्लर देखना बहुती इंट्रेस्टिंग रहेगा वैल तो next one match की बात करतो well next one match जो की हमें Raw Women's Championship के लिए match देखने को मिल सकता है और यह match जो की हमें Charlotte Flair वर्सेस रिया रिपली वर्सेस आसका के बीच में हमें triple threat match देखने को मिल सकता है Raw Women's Championship के लिए और तीनों की तीनों सुपरस्टास बहुती अच्छी खासी हैं तो इसमें देखना इंटरस्टिंग रहेगा कि इनका मतलब match यह होता है कि नहीं होता है वेल यहाँ पर जैसी श्टूलैन दिखाए जारी हमें Raw में तो Charlotte Flair वर्सेस रिया रिपली वर्सेस आसका में में भी देखने को मिल सकता है वेल तो next one match की बात करें तो next one match है जो की United States Championship के लिए है और यह match है Seamus वर्सेस Keith Lee के बीच में यार Seamus वर्सेस Keith Lee यह match बहुत ही अच्छा कासा हमें देखने को मिल सकता है और यह match होगा confirm हो सकता है तो बहुत ही अच्छा बात रहेगा क्योंकि Keith Lee return करें and Seamus को challenge करें United States Championship के लिए जो की देखना बहुत ही interesting रहेगा क्योंकि वो last time match card जो की मतलब वो निकले थे match से वो United States Championship के लिए था तो यहाँ पर आके में भी challenge कर सकते है Seamus को वापी से वेल तो next one match की बात करें तो next one match जो की हमें Raw Tag Team Championship के लिए match देखने को मिल सकता है और यह match होगा AJ Styles and Omos versus the Viking Raiders के बीच में and AJ Styles and Omos जो की Viking Raiders का match हमें बहुत ही अचा कासा देखने को मिल सकता है and देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि कैसा match होता है तो वेल देखते हैं अगर यह match confirm होता है तो कैसा match होता है देखना इंटरेस्टिंग रहेगा वेल तो next one match की बात करें तो next one match हमें देखने को मिल सकता है और यह match है Buddy Murphy versus Cesaro के बीच में वेल तो जैसा कि Buddy Murphy वसे सीजारों के वीजिव में ये मैच देखने को मिल सकता है और में भी हो सकता है यहाँ पर Buddy Murphy वापिस से disciple बन जाए Seth Rollins के यहाँ पर हमें ringside पर Seth Rollins भी देखने को मिल जाए तो यह यह story line बहुती interesting होगी अगर ऐसा होता है मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एवरीवन